Don't use layers like this. Layers को photoshop में जो layers होती है उनको कभी भी इस तरीके से यूज ना करें। किस तरीके से यूज ना करने की बात कर रहा हूं तो इस वीडियो को देखिएगा एंड में। मेरा नाम है मनीष सिंह और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल Digital Manjit. चलिए पहले तो layers के बारे में जान लेते हैं कि layers क्या होती है, फिर उसके बाद में देखते हैं कि कैसे ना यूज करें। Because अगर आप डायरेक्ट में चले जाएंगे कि कैसे ना यूज करें तो आपको समझ ही नहीं आएगा layers क्या है, राइट। तो पहले layers के बारे में जानते हैं, उसके बाद चलेंगे अपन कि किस तरीके से इसको यूज नहीं करना चाहिए। सबसे पहले तो देखिए layers के अंदर ना 5 टाइप की layers हमारे पास में मौजूद होती हैं और इन सभी के बारे में आज अपन देखने वाले हैं। सबसे पहले देखते हैं, एक आती है इमेज लेयर, राइट। अभी देखिए हमारे पास में इमेज है, ये होती है इमेज लेयर। बेसिकली layers क्या होती हैं, यहाँ पर हमारे पास में जितनी भी सेट होती हैं layers का, ये सारी layers कहलाती हैं। और इनके आगे एक होता है आई, आई होता है शो या हाइड कराने के लिए। तो अगर आप जो है लेयर की विजिबिलिटी हाइड कर देंगे तो जो है हाइड हो जाएगी, अदरवाइज आप शो कर सकते हैं। ये होती है अपनी इमेज। फिर आता है हमारा एक Adjustment layer. Adjustment layers के बारे में अभी तक अपन ने नहीं देखा है, वो अपन अपकमिंग वीडियोस के अंदर जरूर देखेंगे, तो अभी के लिए इसके छोड़ सकते हैं अपन। आगे बढ़ते हैं, that is फिर आता है हमारा टेक्स्ट लेयर, जो कि हमारा टेक्स्ट लेयर होती है। अब यहाँ पे देखिए सबके लिए अलग अलग एक साइंस होते हैं, किस टाइप से आप किसी लेयर को आइडेंटिफाई कर सकते हैं, वो सब चीजें भी देख लेंगे आज। ये देखिए फिर आता है रेक्टेंगल। रेक्टेंगल के अंदर हमारे पास में ये बेसिकली एक शेप है, तो हमारे पास में यहाँ पे एक शेप आ रहा है। और लास्ट आता है हमारे पास में एक स्मार्ट ऑब्जेक्ट। Now अब आप बोलोगे कि भाई इसमें ये जो हमारा स्मार्ट ऑब्जेक्ट है ये भी एक इमेज है। अगर हम देखें यहाँ पे ये हमारी ये वाली लेयर इमेज वाली, ये भी एक इमेज है। तो दोनों में अंतर क्या है? बेसिकली एक बहुत बड़ा डिफरेंस है raster images and smart objects के अंदर। वो अपन अगली हमारी जो बिल्कुल नेक्स्ट वीडियो होने वाली है उसी के अंदर ये कवर अप करने वाले हैं। तो अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिएगा ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल जाए, राइट। ओके, तो अब आगे बढ़ते हैं। सो ये इन दोनों के बारे में अपन आगे देखेंगे, लेकिन दोनों में काफी ज्यादा डिफरेंस होता है, ठीक है। चलिए तो I hope कि आपको ये 5 लेयर समझ में आ गई होंगी, 5 टाइप की layers कैसी होती हैं। ओके, अब इसको यूज कैसे नहीं करना चाहिए। तो पहले तो देखिए कई लोग क्या करते हैं, जैसे अब मेरे को यहाँ पे मेरे को एक बैकग्राउंड बनाना है, हम क्या करेंगे कि ठीक है भाई हमने यहाँ पे क्या किया, हार्डनेस इसकी कर दी फुल, या चलो 50% के आसपास कर लेते हैं इसको, राइट। और कलर ले लेता हूं मैं यहाँ पे अभी के लिए, आज के लिए, और let's say red, ये मैंने रेड कलर पूरा बैकग्राउंड में डाल दिया। Let's say मैं एक बैनर क्रिएट कर रहा हूँ, उसमें मेरे को रेड कलर चाहिए, मैंने डाल दिया, ठीक है। अब नेक्स्ट कलर मेरे को चाहिए कि बीच में ना एक हल्का सा ग्लो आ जाए, तो हम क्या करेंगे, रेड का एक हल्का सा लाइट वर्जन ले लेंगे लाइक this, और इसकी हार्डनेस क्या कर देंगे, बिल्कुल कम, और इसको हम क्या कर देंगे यहाँ पे डाल देंगे। ठीक है भाई, हमको हमारा जो है हमारा नीडफुल जो है वो कंप्लीट हो गया। अब आगे बढ़ते हैं। चलो अब यहाँ पे टेक्स्ट भी लिखना है और कुछ शेप्स भी डालने हैं और कुछ और कलर्स भी करने हैं। ठीक है भाई, करके देखते हैं। तो चलो एक सिलेक्शन बनाते हैं कि एक सिलेक्शन के अंदर मेरे को वहाँ पे ब्लू कलर डालना है। हम क्या करते हैं, यहाँ पे लास्ट में गए, हमने यहाँ पे किया, हम लेयर चेंज नहीं कर रहे लेकिन सेम लेयर के अंदर ही यहाँ पे हम डालते जा रहे हैं। सी, हमने डाल दिया। अब यहाँ पे क्या हुआ, अब अगर हमारे क्लाइंट को चाहिए कि चलो ठीक है अभी के लिए बहुत बढ़िया अमेजिंग सा लग रहा है बैनर, लेकिन अगर हमको बाद में अरे यार ये वाला जो ब्लू कलर डाला ना इसका कुछ और कलर होता या चलो ये हट जाता ना तो काफी अमेजिंग होता। अब यहाँ पे देखिए, अब क्योंकि हमने सारा कुछ एक ही लेयर पे कर दिया, अब हम कुछ नहीं कर सकते। लेकिन अगर हमको इसको सही करना है तो हम एक चीज कर सकते हैं, अगर इसको हटा देते हैं अभी के लिए, एक नई लेयर क्रिएट करते हैं। सेम सारा कॉन्सेप्ट मैं वापस से सेम करने वाला हूँ। अभी देखिए, लेकिन layers होने का क्या फायदा है, क्योंकि कई लोग layers को अच्छे से यूज करना ही नहीं जानते। layers होती हैं सारी चीजें अलग अलग करने के लिए, आप एक ही लेयर पे सारा कुछ नहीं डालेंगे। अब जैसे यहाँ पे मेरा एक कलर हो गया, फिर नेक्स्ट न्यू लेयर बनाओ, ये न्यू लेयर वाला बटन ये है, न्यू लेयर बनाओ, उसके बाद फिर से एक हल्का सा लाइट वाला जो रेड है वो लेके उसके ऊपर डालो, फिर वापस से एक और लेयर बनाओ, उसके ऊपर एक पर्पल कलर डालो, चलो ठीक है, ये चलो ब्लू ले लेते हैं। और मैंने एक सिलेक्शन बना दिया वापस से सेम, राइट। सिलेक्शन पे मत जाना गाइस, बहुत ही फालतू सा है, बट ठीक है। सो यह देखिए, अब हमने क्या किया है, तीनों चीजें अलग अलग layers पे डाल दी। अब हम क्या कर सकते हैं, अगर हमको इन फ्यूचर अगर हमको इसको कुछ हाइड करना है, कुछ दिखाना है, कुछ शो करना है, तो वो चीजें हम कर सकते हैं। अब जैसे ब्लू कलर हटाना है, हम हटा सकते हैं, बट हमारी जो पुरानी वाली लेयर जिसमें अपन एक पे कर रहा था, अब इसके अंदर से अब आप नहीं हटा सकते, आपको पूरा का पूरा स्ट्रक्चर रीन्यू करना पड़ेगा। बट इसके अंदर हमारे पास में अब क्या हो गया, तीनों अलग अलग layers पे है, आप आराम से सेट कर सकते हो। I hope कि आपको ये मिस्टेक समझ में आ गई होगी। तो अगर आप भी ये जो है मिस्टेक करते हो तो ये मिस्टेक करना छोड़ दीजिएगा, इस टाइप से अलग अलग layers को ऑर्गेनाइज करना शुरू कर दीजिएगा। चलिए तो मैं फिर मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।